हेलो फ्रेंट्स, सिंपल इजी टिप्स टुबे फिट अन हेल्दी चैनल में मैं मनिशा आपका स्वगत करती हूँ फ्रेंट्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि जो थाइराइट के पेशन्ट है, शुकर वाले पेशन्ट्स हैं और जो अब्डामिनल फैट वाले पेशन्ट्स हैं वो इस समर में अपना डाइट प्लान कैसे फॉलो करके अपना वेट रिडूस कर सकते हैं फ्रेंट्स, इक जबदस डाइट प्लान में आज आपको बताने वाली हूँ चोकी है समर डाइट प्लान इसकी शुरुआत आपको करनी होगी दो चम्मच धनिये के बीज याने की कॉरेंडर सीट्स को रात को एक खिलास करम पानी में विगो करके फ्रेंट्स, दो चम्मच धनिये को आप एक गलास करम पानी में रात को भीगो दीजिए और सुबह आपको उसके अंदर एक गलास पानी और एट करके उसे अच्छे से उबालीजिए उसके बाद जब वो थोड़े दिर उबल चाहिए उसा कलर कुछ इस तरह से यलो हो जाएगा तो फ्रेंट्स आपसे स्टेन करके यानि की छान करके थोड़ा कुनगुना हुने पर बासी मुही पी लीजे बिना ब्रश करे फ्रेंट्स इससे थायराइट कुछे दिनों में नॉर्मल भी हो जाएगा और साथ में वाटर रेटेंशन यानि की जो स्वैलिंग आ जाती है बॉड़ी में उसकी प्रॉब्लम भी कम हो जाएगी साथ ही साथ समर में ये कॉरेंजर जो वाटर है आपको ठंडग भी बरदान करेगा फ्रेंट्स पास रहे के आपको ड्राइफूट्स लेने होंगे आप इसके साथ चाहे तो एक कप चाहे भी पी सकते है इसमें आप इस चैचियो आलमंट्स वालनट्स और रेजिन्स यानिक सांभर भी इसके साथ लेंगे फ्रेंक्स एक या दो बावल अप सांभर के लिए लिजे और दो इटली ये आपका यमी सा टेसी सा ब्रेकफास हो जाएगा इसके बाद फ्रेंक्स मिड़े मील में आपको लेना होगा एक बड़ा सा बावल एक बड़ी सी प्लेट फूट इस सेरे से कुछ मिक्सा फ्रूट सैलिट टाइप का आप बना लीजे और आप उसको खाये इसके बाद दिभैर को आपको दो रोटी और कोई सी भी दाल जो आपकी फेडरेट हो उरत की दाल ना हो वस सैलिट के साथ आप लीजे बहुत सिंपल डाइट प्लान है आप चाहे इससे मेटबॉलिक रिट बहुत तेज हो जाएगा और फैट बर्न बहुत जल्दी होगा फ्रेंट साड़े पांच बजे के करीब आपको एक करे लेका जूस पीना होगा जो थाइराइट और शुगर दोनों के पेरिशन्स के लिए बहुत अच्छा माना जाता है फैट बर् जो कि आप सिफ सर्सो के तेल या घर के देसगी में ही बनाएंगे उसमें तड़का लगाएंगे इनी चीजों का इसमें थोड़ा जीरा भी आप बून करके डालिए जिससे की और फैट बर्निंग प्रॉसस होगा फ्रेंट रात को अगर आपको भूक लगे तो आप एक कब भी ले सकते हैं कॉंस्टिबिशन है तो इसब भी ले सकते हैं मेरा वीजो पसंद आया हो तो लाइक करना मत भूलिए गा थैंक यू और गुडबाई